इस दोस्तों कैसे हो आप सब दोस्तों मैं हूँ विकास रंजिन और वेलकम तो कोड़ी टॉकीज विकास दोस्तों वेलकम तो इस निव वीडियो आप सिरीज लॉन सिएसस्स स्काराइच नहीं, कि सारी इंपोर्टें टॉपिक्स पढ़ा रहा हुँ जो की बिगिनर को जिसकी तो अगर आप एक beginner वह आप web development सीखना चाहते हो आपने कभी भी CSS पर कोई काम नहीं किया है यह series आपके लिए बोहत यूसफुल होगी और अप इसे CSS बोहत इसे समझ सकते हो और दोस्तो अगर आप already CSS जानते हो बट फिर भी अपनी basics इंप्रूफ करना चाहते हो यह अपनी skills से revise करना चाहते हो तो भी यह videos आपके लिए बहुत जाजा important है दोस्तो इसके लगाव मैंने HTML पर और programming की basics पर भी काफी सारी videos बना है और HTML की मैंने पूरी course complete की हुई है तो दोस्तो अगर आपको HTML भी scratch से सीखना है या HTML revise करना है तो उनकी links आप description में available है और दोस्तो एक और बहुत ही important update कि मैं सारी videos के notes और source code आप से share करता हूँ वो भी आपको वीडियो के description मिल जाएंगे तो दोस्तो वीडियो के description को please ignore मत कीजेगा बहुत सारी information का ख़जाना होता है उसमें दोस्तो हमने already CSS में border, margin और padding पढ़ी है इसके अलावा दोस्तो हमने पिछले वीडियो में किसी element का height और width देना भी सीखा था दोस्तो इन सारे topics को मिलाकर आज हम एक बहुत important topic पढ़ेंगी जिसको कहते है CSS में box model property जोस्तो box model एक बहुत important property है क्योंकि कई बार क्या होता है कि padding margin की सारी चीज़े डालने से हमारी element वैसे behave नहीं करती जासा हमें expected था जोस्तो box model में हम जाने हैं कि यह चीज़े क्यों होती है कैसे होती है और इने कैसे solve करना चाहिए जोस्तो प्लीज इस वीडियो के एंड तक सरूर बने रहे हैं दोस्तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक important request है आप सबसे कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब महीं किया है तो प्लीज इसको जल सब्सक्राइब करें आपको regularly मेरे content दिखते रहें और जुस्तों CSS box model यह कहता है कि HTML elements को हम boxes की तरह समझ सकते हैं एक ऐसा box जो की हर element को wrap करता है यहाँ पर box का मतलब आप समझ देजिए एक rectangle और यह जो box है यह rectangle है इसमें क्या-क्या चीज़े होती है बिसिकली यह concentric rectangles होते हैं मतलब एक के अंदर एक rectangle और इसके अंदर उस element का actual content होता है उसके उपर उस element के पैडिंग होती है उसके उपर उस element के border होती है और उसके उपर उस element का margin होता है तो यह चीज़े हमने already जब height और width पढ़ा था element का और जो border, padding और margin पढ़ा था तो यह हमने already देखे हुए है और यह image हमने देखा होगा तो यहाँ पर हम देखिए कि हर element को हम एक rectangle की तरह एक box की तरह रिप्रेजन कर रहे है सबसे अंदर वाला box उस element के actual content का है उसके बाहर यह जो orange color का box है यह उसके padding का है उसके बाद यह जो blue color का box है उसके border का है उसके बाद यह अब करना है कि इसने actual में total कितना space occupied किया हुआ है तो दोस्तों तो टोटल space occupied है वो उसके content की height के अलावा उसके padding की height, border की height और margin की height पे include होगी similarly content के width के अलावा उसके padding की width, border की width और margin की width include होगी तो दोस्तों box model जो है basically वो हमें यह data mine के इनने में help करता है कि एक element ने actually कितना space occupy किया हुआ है हमारे dom पे यहाँ पर देखिए तो यह एक div है जिसकी width है 320 pixel जिसका padding है 10 pixel जिसका border है 5 pixel और margin है 0 pixel तो दोस्तों इसने total कितना space occupy किया होगा सबसे पहले बात करते हैं तो दोस्तों width इसकी 300 only pixel width के बाद आती है content की width के बाद आती है content की padding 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 दोस्तों 10 pixel है इसका उतलब 10 pixel left का 10 pixel right का यानि कि 10 plus 10 similarly border दोस्तों border 5 pixel left का 5 pixel right का और margin 0 pixel left का 0 pixel right का तो दोस्तों इसका जो total width occupied है 320 plus 10 plus 10 20 plus 5 plus 5 10 plus 0 plus 0 margin so actually is element totally 350 pixel occupy किया हुआ है dom में इस तरीके से box model calculate करते हैं यह किसी element की actual width या actual height calculate करते हैं जो इसने dom पे occupy की हुई है so दोस्तों किसी element का total width होता है उसका content width plus left padding plus right border plus left border plus right border plus left margin plus right margin similarly दोस्तों किसी element का total height होता है उसका content की height plus top padding plus bottom padding plus top border plus bottom border plus top margin plus bottom margin दोस्तों हमारे css box model में यह होता है basic हमारा box model जो actual box model जो default box model होता है बट दोस्तों इसमें एक problem में अगर आप अगर आप notice करोगी कि मैंने किसी element को अगर width दी 300 pixel तो शायद मैं expect कराऊं कि element 300 pixel से ज़्यादा बड़ी ना हो बट एक्चल में होता यह है कि अगर मैंने उसको marginal padding दी हुई है तो उसकी actual width है यह actual height है वो उससे ज्यादा होकर आती है जो actual height होती है वो ज्यादा होती है जो हमारी expected height है क्योंकि उसमें add हो जाता है उसके border padding और margin की height border padding और margin की width तो दोस्तों इसलिए एक और concept आता है जिसको हम कहते है alternative css box model दोस्तों जैसा कि हमने बात किया by default browser standard box model यूज करते है जो कि अभी हमने देखा था बट दोस्तों हम ऐसा कर सकते हैं कि एक हम property दे सकते हैं एक हम style दे सकते हैं which is called box sizing but अगर हमने box sizing is equal to border box दिया दोस्तों तो basically के लिए इतना ही देने से basically वो standard box model की जगा alternative css box model आजाता है जोस्तों alternative css box model क्या होगता है अभी हम देखते हैं जोस्तों alternative css box model के लिए हम बस और उसकी value box sizing property यूज करते हैं और उसकी value देते है border box तो दुस्तों यहां मेरी file में मैंने एक div बन आई div id is equal to div1 और standard box model इसको नाम दिया हमने चीक है और इस div1 को मैं कुछ styling दूंगा भी दोस्तों इसके मैंने height देदी 500px width भी देदी 500px height method कम करेदा हूँ 300px background color देता हूँ दोस्तों इसको red इसको मैं padding देता हूँ दोस्तों 10px border देता हूँ 5px pixel की और margin भी देता हूँ दोस्तों 20px की और अब दोस्तों हम इसको चला कर देखते हैं हमारे ब्राउजर में यह देखे दोस्तों इसको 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 इंस्पेक्ट करके आपके दिखा हूँ तो दैसा कि अब अभी इस वह styling दी 300px इसकी height है दोस्तों 500px इसकी width है इसके लाओ 10px की padding है चारो तरफ 5px का border है चारो तरफ और 20px का margin है चारो तरफ तो actually इस element ने कितनी width occupy किया है दोस्तों तो 500 plus 10 plus 10 520 plus 5 plus 5 530 plus 20 plus 25 70 pixel इसने actually apply किया हूँ है similarly दोस्तों इसकी actual height कितनी है 300 plus 10 plus 10 320 plus 5 plus 5 330 plus 20 plus 20 370 so 570 pixel इसकी actual width है दोस्तों और 370 pixel इसकी actual height है दोस्तों जो इस element ने occupy की है standard box model के according अब दोस्तों मैं बिल्कुल ही similar एक और div बनाऊंगा यहां पर और इसका डिव 2 id दोंगा और यहांपर मैं बस text देता हूँ alternative box model और यहां पर मैं इस div 2 को same style देता हूँ दोस्तों क्योंकि अभी बिल्कुल same style है तो आप देखो यह इनकी length तो भी क्योंकि हमने exact same properties दी हुई है दोस्तों इसलिए आप देखो कि तो इनका जो dimensions है वो सब कुछ बिल्कुल same है बट दोस्तों मैं अब यहां पर एक चीज और add करोंगा जिसको मैं कह रहा हूँ box sizing border box मैंने save कर दिया अब दोस्तों जब मैं इसको refresh करता हूँ तो यह देखिए इस style को लगाने के बाद ही जो मेरा विड्थ है वो यहां पर सिर्फ 470 pixel है और जो actual height है वो सिर्फ 270 pixel है इसका क्या मतलब है दोस्तों exactly यह हम देखेंगे तो दोस्तों जैसे ही हम box sizing border box लगाते हैं इसका यह मतलब है कि जो इस element की content height और content width है अब वो उसको calculate नहीं कर रहा है basically अब जो यह 300 pixel height है और 500 pixel width है now this will be including this 500 pixel is including the content plus padding plus border तो इसलिए देखिए इसकी content width automatically 470 pixel हो गई है क्यूं क्यूंकि 470 pixel plus padding 10 plus 10 490 plus border 5 plus 5 तो इसकी जो content width है दोस्तों उसने अपने आपको adjust करके 470 कर लिया है ताकि जो actual width है वो 500 हो जाए तो दोस्तों अगर मैं box sizing border box लगाता हूं तो content width अपने आपको इस तरीके से adjust कर लेता है कि जो actual width है वो इस number के बराबर हो जाए similarly दोस्तों जो content height है वो भी अपने आपको कम कर लेता है तो यहां पर हम देख रहे है content की height भी कम होकर 270 हो गई है क्योंकि 270 plus 10 plus 10 290 plus 5 plus 5 300 is equal to this 300 तो अगर मैं यह box sizing border box हटा दूं दोस्तों तो देखिए वापस से 5 or into 300 हो गया है क्योंकि इस case में यह जो height or width specified है यह इसके content की height or width होती है अगर मैं box sizing border box लगा दूं तो यह height or width है दोस्तों यह इसके content plus padding plus border की height and width होती है इसलिए content की height or width अपने आप auto adjust हो जाती है तो दोस्तों यह फाइदा है हमारे box sizing border box लगाने का और basically कि इससे क्या होता है कि हम जो expect कर रहे हैं कि एक element dom में कितना space occupy करेगा वो actually उतना ही करता है padding और border की height or width के according content की height or width automatically adjust हो जाती है दोस्तों अप observe करेगा कि यहां पर margin की वज़े से effect नहीं आता है क्योंकि margin उस element के बाहर की चीज़ है तो margin के according को auto adjust नहीं करता है बट padding और border के according को auto adjust कर लेता है दोस्तों अब अगर हम चाहते हैं कि यह जो हमारा box sizing border box है यह हमारे सारे element पे लगा रहा है पूरे की पूरी HTML file में तो दोस्तों हम बस यह कहेंगे कि alternative box model को apply करने के लिए मैं पूरे HTML element पे और मैं HTML element के सारे before और after हर element पे यह चीज़े लगा दूगा दोस्तों अगर मैं यह style अपने पूरे page में लगा दूँ दोस्तों इस तरीके से अब इस पूरे HTML page के हर element को box sizing border box मिल रहा है दोस्तों और दोस्तों हर element इसको inherit कर रहा है तो अब हर element में box sizing border box ही लगेगा अब मैं आपको कर यहां पर refresh करके दिखा हूं दोस्तों तो यह देखिया हमारा जो div 1 है यह भी इसके according adjust हो गया है क्योंकि हमने सारी ही HTML element में यह लगा दिया है इसको मैं हटा देता हूं यह वापस से standard box model पे आजाता है इसको मैं लगाता हूं तो यह alternate box model पे आजाता है तो दोस्तों alternate box model basically यह कहता है कि content की height और width auto adjust हो जानी चाहिए according to the padding and border of the element so that the actual height and width is equal to what we had expected जितना हमने expect किया था height and width उस element का उतन ही हमें मिल रही है तो और दोस्तों अगर हम box sizing property यूज करते हैं और उसके value border box देता है तो उस content की height and width automatically adjust हो जाती है दोस्तों आज की video बस इतना ही वीडियो का एंड करने से पहले let me share this very important news with you guys कि इस video को मैंने बनाया है in collaboration with Newton School दोस्तों Newton School आपके लिकर आया है एक कमाल का completely online MS program यानि की Masters of Science in Computer Engineering दोस्तों ये program के लिए Newton School ने tie up किया है Spain के Nea Digital University के साथ दोस्तों Nea Digital University Spain की एक बहुत ही reputed university है जिसके online courses काफी जादा popular है दोस्तों ये जो course है ये European University जो रहा accredited है और पूरी दुन्या में accepted है दोस्तों हमेंसे कई ऐसे लोग होते हैं जो आगे higher studies के लिए master's करना चाते हैं बट कई बार college की fees बहुत जादा होती है कई बार हम अपना existing job नहीं छोड़ सकते हैं कि हमारे उपर बहुत साही responsibilities है तो इन सारे pressures की वज़े से हैं हम आगे पढ़ नहीं पाते है higher studies नहीं कर पाते है बट दोस्तों Newton skill के ये program की सबसे बड़ी benefit है कि ये तो ये completely online है तो अगर आप already job कर रहे हो ये already आप पढ़ाई कर रहे हो जो भी कर रहे हो आप अपने घर बैठे बैठे ये पूरा course कर सकते हो पूरे एक साल तक और सो दोस्तों इसकी fees is very affordable एक साल की fees है 2.5 lakhs plus DST दोस्तों ये बहुत भी affordable fees है for this quality of a course दोस्तों जसा कि मैंने बताया है कि ये degree पूरी दुनिया में accepted है और एक बहुत ही valuable skillset हो सकता है आपकी resume पर चार चान लगाने के लिए बहुत जादा important हो सकता है इसके जारी आपको इंडिया में या बहार भी जॉब मिलने में काफी improvement होगी दोस्तों इस पूरे course में आपको mere digital university की completely online classroom मिलेगी इसके लगा आपको newton school का भी पूरा support मिलेगा newton school के dedicated mentors आपको help करेंगे आपको guide करेंगे इसके लगा दोस्तों newton school आपको placement assistance देगा जिसके दर ही आप top product companies में placed हो सकते हो तो दोस्तों अगर आप computer science industry में अपने success के chances improve करना चाहते हो तो बिल्कुल देर मत करिये और अभी इस course के लिए register कीजिए दोस्तों apply करने के लिए apply now पर click कीजिए और इस form का fill up कर दीजिए और दोस्तों last में एक referral code का section है इस referral code में आप enter कीजिए vikas15 यानि कि विकास15 दोस्तों जो मेरा referral code coding talkies with vikas की तरफ से यह आपके लिए gift है दोस्तों अगर आप यह referral code यूज करते हो जो मैंने आपको बताया इस course की piece is 2.5 lakhs plus GST यह referral code यूज करने के बाद आपको मिलेगा flat 15,000 यानि की 15,000 रुपय का discount तो दोस्तों यह काफी अच्छा option है I highly recommend कि आप जरूर apply कर रहे इस course के लिए और इस course में जरूर याद दखे कि मेरा referral code यूज कर लिए आपका बहुत फायदा होगा तो दोस्तों trust me this course can be a turning point in your career और मैं आपसे request करो कि आप खुद भी यह course करो और अपकी friends में, आपकी family में आपकी colleagues में कोई भी ऐसा इंसान आपको लगता है जसको इस course की जरूरत हो सकते जिसके लिए course helpful हो सकता है तो आप उनको भी यह course जरूर रेकमेंड करें दोस्तों apply करने के लिए आप बस इस form को करके submit कर दो करने के बाद Newton School की टीम से कोई expert आपको जल से जल contact करेगा और फिर आपको आगी की process explain करेगा दोस्तों आज की वीडियो बस इतना ही अगले वीडियो में CSS की और important topics को explore करेंगा और अगले वीडियो बहुत ही बहुत ही जादा important और interesting हो दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया मेरा तो प्लीज अभी से लाइक करें और दोस्तों इस वीडियो को जादा लग उसे शेर करें अपनी friends family colleagues या किसी भी ऐसे इंसान से जिसको web development में interest है तो HTML CSS जैसे technology सीखना चाहता है या उन्हें इसके लगा दोस्तों अगर आपके कोई भी सवाल है तो आप इस वीडियो के comment में मुझसे पूछ सकते हैं आपको को भी feedback है मुझे यहां भी दे सकते हैं वीडियो comments में या फिर दोस्तों मैंने अपनी Instagram और LinkedIn profile के links आपसे शेर की भी है इस वीडियो के description में available है तो आप मुझे Instagram और LinkedIn पे भी reach out कर सकते हैं और दूसर एक और बहुत ही important update कि मैं सारी वीडियो के notes और source code आपसे शेर करता हूँ वो भी आपको वीडियो के description मिल जाएंगे तो दोस्तो वीडियो के description को please ignore मत किजेगा बहुत सारी information का खजाना होता है उसमें है दोस्तो लास request कि अगर आपने अभी तक इस channel को subscribe नहीं किया है तो प्लीज अभी इसे subscribe करें और दोस्तो subscribe के बगल में यह आपको एक bell icon भी दिखेगा प्लीज उस bell icon को प्रेस करें इससे यह फायता होगा कि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूँगा YouTube आपको automatically notification दे देगा Thank you so much also for your time take care, bye bye